हमने देखा सलमान भाई की अपकमिंग फिल्म tiger 3 का ट्रेलर, और ट्रेलर देखने के बाद हमारे मुंह से सिर्फ एक ही आवाज आई, क्या बात है, मजा आ गया। पठान के बाद tiger 3 जो यशराज की ऐसी फिल्म होगी जो 1000 करोड़ और एक बार क्रॉस कर जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म का फ्यूचर जो वो मुझे अभी से नजर आ रहा है, जिस तरीके से फिल्म का ट्रेलर दिखाया गया, जिस तरीके से लोगों को ये फिल्म पसंद आ रही है, फिल्म का ट्रेलर पसंद आ रहा है, उससे तो ये पक्का है कि ये फिल्म जो वो पठान का भी रिकॉर्ड तोड़ देगी। इस बारे में आपका क्या कहना है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। तो चलिए अब देर नहीं करते और बात करते हैं फिल्म के ट्रेलर के बारे में। फिल्म का टीजर जो वो ऑलरेडी 35 मिलियन क्रॉस कर चुका है, लेकिन यहाँ पे फिल्म के ट्रेलर ने एक ही दिन में 39 मिलियन क्रॉस कर दिया। इससे आप समझ सकते हो कि फिल्म की हाइप कितनी बड़ी है, और बड़े भी क्यों ना, क्योंकि टाइगर दोबारा आया है अपना एक मिशन लेकर। फिल्म की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि salman khan जो वो किसी को रेस्क्यू कर रहा है एक ऐसी जगह से जो कि एक सीरिया वगैरह या फिर ऐसे टाइप में नजर आ रही है, जहां के घरों पे से salman khan जो है वो अपनी बाइक को दौड़ाते हुए नजर आ रहे हैं और उनके पीछे कोई ना कोई तो बैठा हुआ है। अब वो उतना क्लियर तो नजर नहीं आ रहा है, लेकिन हो सकता है कि ये उनका बेटा हो जिन्हें वो यहाँ से रेस्क्यू कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे बात यह आती है कि अगर यहाँ पे उसका ये बेटा है जिसको वो रेस्क्यू कर रहा है, तो ये जो मिशन है वो देश के लिए या फिर पर्सनल। तभी ट्रेलर में हमें एक वॉइस सुनाई देती है जो होती है imran hashmi की, जहाँ पे वो कहता है कि टाइगर ने उसका उससे सब कुछ छीन लिया, अब बारी है टाइगर की उससे उसकी सब कुछ छीनने की। तो अब imran hashmi जो है वो इस फिल्म का विलन, वो टाइगर के फैमिली पे अटैक करेगा। और उसके बाद आगे salman khan खुद कहते हैं कि ये जो है वो रॉ का मिशन नहीं बल्कि पर्सनल मिशन है, और उसकी टीम जो हमें टाइगर 2 में नजर आई थी वो दोबारा इस ट्रेलर में नजर आती है। अब यहाँ पे बता दूं कि टाइगर 1 टाइगर 2 जो थी वो पूरी तरह से एक्शन पैड फिल्म थी, नो डाउट कि ये भी एक्शन पैड फिल्म है, लेकिन यहाँ पे विलन का एक डायलॉग है कि ये लड़ाई हाथ से नहीं बल्कि दिमाग की है। मतलब यहाँ पे एक्शन के साथ साथ हमें कुछ सस्पेंस और कुछ माउथ एक्शन भी हमें यहाँ पे देखने मिलेगा। जैसे कि विलन जो है वो फोन कर करके उसको बताएगा कि तू ये कर, मैं तेरी फैमिली को छोड़ दूंगा, या फिर मैं तेरी फैमिली को मार दूंगा अगर तूने ये नहीं किया। वो इसलिए क्योंकि फिल्म का विलन जो है वो imran hashmi है, जो कि काफी पावरफुल बंदा लगता है, और उस बंदे की तरफ देखकर ये भी नहीं लगता कि ये बंदा हाथों से लड़ेगा। जिस तरीके से फिल्म में उसका एटीट्यूड दिखाया गया है, जिस तरीके से फिल्म में उसका पावर दिखाया गया है, उससे तो यही लग रहा है कि ये बंदा खुद नहीं लड़ेगा बल्कि इसको लड़वाएगा, यानी कि पूरा दिमाग से कहीं और बैठकर वो प्लान करेगा। लड़ाई देश की नहीं पर्सनल है, तो यहाँ पे salman khan जो है वो और भी ज्यादा हमें गुस्से में नजर आएगा। जैसे कि टाइगर 1 टाइगर 2 में salman khan इतना ज्यादा नहीं था, बस हाँ ओके ओके था, लेकिन यहाँ पे लड़ाई पर्सनल होने की वजह से, बेटे के ऊपर होने की वजह से वो यहाँ पे हमें काफी गुस्से में नजर आ रहे हैं। अब बात करें फिल्म में कैमियो रोल की, तो ऐसा कहा जा रहा है कि पठान में जैसे salman khan का कैमियो था, वैसे tiger 3 में shah rukh khan का कैमियो है। तो है 100% है, लेकिन ट्रेलर में ये सारी चीजें वो नहीं दिखाएंगे।
अगर दिखाते भी तो भी फिल्म का ट्रेलर की हाइप और भी ज्यादा बढ़ जाती। अब उससे आगे का एक और सीन है जो कि काफी इंटरेस्टिंग है और शायद वो काफी वायरल भी होगा आगे जाके, और वो है katrina kaif का एक टॉवल वाला फाइट सीन। शायद यही वो सीन होगा जो लोगों ने बार-बार पीछे जाकर देखा होगा, जो कि काफी यूनिक था ऐसे एक एक्शन पैड मूवी के लिए। लेकिन अब ये सीन कितना बड़ा है, कितना लंबा है, कितने मिनट का चलेगा और उसके आगे क्या-क्या एक्शंस होंगे वो तो हमें फिल्म देखने के बाद ही पता चलेगा। अब यहाँ पे बात करते हैं फिल्म के विलन के बारे में। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि imran hashmi जो है वो अपने डायलॉग्स और अपने एक्टिंग के लिए काफी जाने जाते हैं। वैसे तो वो और किसी चीज के लिए भी जाने जाते हैं, लेकिन फिलहाल तो हम एक्टिंग और उनके जो डायलॉग डिलीवरीज है उसके बारे में बात करेंगे। फिल्म में हमें जो वो salman khan के डायलॉग्स कम, लेकिन यहाँ पे imran hashmi के डायलॉग्स हमें ज्यादा सुनाई देते हैं, क्योंकि ये फिल्म का जो वो पूरा का पूरा प्लॉट है वो imran hashmi पे बेस्ड है, उसके रिवेंज स्टोरी पे बेस्ड है। और जिस तरीके से imran hashmi को लुक दिया गया है वो एक मुस्लिम पाकिस्तानी तो लग रहा है यहाँ पे, और उसकी लड़ाई देश से नहीं है, सिर्फ और सिर्फ टाइगर से है, जो कि एक पावरफुल विलन है, उसके खिलाफ टाइगर लड़ने वाला है। अब जो भी हो, लेकिन फिल्म की कहानी, फिल्म की स्टार कास्ट और फिल्म का विलन, ये तो हमें मजबूर करता ही है कि फिल्म के थिएटर में आकर फिल्म देखें। तो दोस्तों मैं तो फिल्म देखने के लिए सुपर एक्साइटेड हूँ। आप बताइए आपको फिल्म का ट्रेलर कैसा लगा, ये आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।